Assalamualaikum, मैं हूं आपकी डाइटिशियन हीना फरीदी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल HeenaHealth. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि एक ट्यूब के साथ में आप कैसे नेचुरल प्रेग्नेंट हो सकते हैं। बहुत सी ऐसी पेशेंट होती है उनका बाय बर्थ ही एक ट्यूब होता है, या फिर कुछ का ऐसा होता है कि उनको प्रेगनेंसी कंसीव होती है Ectopic, जिसके कारण उनका एक ट्यूब लॉस्ट हो जाता है और उनको एक ट्यूब से प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है और इसके लिए डॉक्टर आपको आई वी एफ के लिए ही सजेस्ट करते हैं। लेकिन आई वी एफ करवाना सबके लिए पॉसिबल नहीं है और ये थोड़ा एक्सपेंसिव भी होता है, इसलिए बहुत से पेशेंट आई वी एफ का प्रोसीजर नहीं करवा पाते। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कैसे आप नेचुरली एक ट्यूब के साथ ही प्रेग्नेंट हो सकते हैं बिना किसी आई यू आई आई वी एफ के। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो Like, comment, share और subscribe जरूर करना, क्योंकि अगर आप लाइक करोगे तब ये वीडियो आगे जाएगा, ताकि आप जैसी जितनी फीमेल्स हैं जो कंसीव करना चाहती हैं उन तक ये वीडियो पहुंचे और उनकी फ्री में मदद हो सके। सबसे पहले मैं आपको एक गुड न्यूज़ शेयर करना चाहती हूँ कि आप ही की तरह हमारी एक पेशेंट है श्वेता, जो कर्नाटका की रहने वाली है। ये पाँच साल से इनफर्टिलिटी फेस कर रही थी। इनको एक पहले प्रेगनेंसी रुक चुकी थी, Ectopic प्रेगनेंसी, जिसके कारण इनका एक ट्यूब रिमूव हो गया और उसके बाद में इनको एक ट्यूब से प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो पा रही थी इन पाँच सालों में। डॉक्टर ने इनको आई वी एफ करवाने की सलाह दी, लेकिन श्वेता के पास इतना बजट नहीं था, वो इतना बड़ा रिस्क भी नहीं लेना चाहती थी। एज सिर्फ उनतीस है, इनके पास सिर्फ एक ट्यूब था और थायराइड की भी दिक्कत थी, जिसकी वजह से ये प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही थी। इसी साल दो हज़ार चौबीस में श्वेता ने हमें कर्नाटका से अप्रोच किया, ऑनलाइन कंसल्ट किया, जिसके बाद इनकी रिपोर्ट्स को देखकर मैंने इनको कुछ कस्टमाइज्ड डाइट, योगा आसन्स और fertilitykit सजेस्ट किया। And you can't believe this कि इन्होंने सिर्फ वन मंथ के अंदर प्रेगनेंसी कंसीव की। क्या ये आपके साथ भी पॉसिबल है? जी हाँ, आज मैं आपके साथ में वही सीक्रेट शेयर करने वाली हूँ कि कैसे आप सिर्फ एक ट्यूब के साथ में प्रेग्नेंट हो सकते हैं श्वेता की तरह। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप एक ट्यूब के साथ में बेबी प्लानिंग कर रहे हैं तो बेस्ट होगा या तो फिर आप एक बार फॉलिकल स्टडी करवा के देख लीजिए कि आपका जहां पे ट्यूब खुला हुआ है वहीं से आपका ओवुलेशन हो रहा है या नहीं। बहुत सारी दफा ऐसा होता है कि आपके पास सिर्फ एक सिंगल ट्यूब होता है और आपका ओवुलेशन भी नहीं हो रहा होता, जिसकी वजह से हर महीना आप ट्राई तो कर रहे हो बट प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही। इसमें ओवुलेशन किट बिल्कुल काम नहीं करेगा, आपको डायरेक्टली जाके क्लिनिक पे ही फॉलिकल स्टडी करा के देखना पड़ेगा कि जिस साइड की ट्यूब खुली है, मान लीजिए लेफ्ट साइड की ट्यूब आपकी खुली है तो आपका लेफ्ट साइड में ही अंडा बनना चाहिए, तभी आप प्रेग्नेंट हो पाएंगे। तो ये एक सिंपल ट्रिक है जिसको आप फॉलो करके प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं। अब आगे और क्या करें हम जिससे हमारा जो वन फैलोपियन ट्यूब है उसकी एक्टिविटी को हम इम्प्रूव कर सके, क्योंकि बहुत सारी दफ़ा क्या होता है कि हमारी ट्यूब तो खुली है यानी कि हमारे पास एक ट्यूब तो है, खुली हुई है, लेकिन उसका वर्क प्रॉपर नहीं है, वो वर्किंग नहीं है, जिसकी वजह से प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही। अब इसको हम वर्किंग कैसे बनाएंगे, उसके लिए आपको पीरियड से फ्रेश होने के बाद में डेली फर्टिलिटी मसाज करनी है कैस्टर ऑयल पैक से, जिसको हम एरंडी का तेल भी बोलते हैं। कोई दूसरे ऑयल से नहीं करना है, आपको बेनिफिट उसके नहीं मिलेंगे। कैस्टर ऑयल एरंडी का तेल ही आपको इस्तेमाल करना है। फर्टिलिटी मसाज कैसे करना है यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाके देख सकते हैं फर्टिलिटी मसाज को कैसे करना है। स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकली मैंने करके भी बताया हुआ है। तो फर्टिलिटी मसाज सेवन डेज के लिए आपको करना है। फर्टिलिटी मसाज के तुरंत बाद ही आपको कैस्टर ऑयल पैक भी यूज करना है। अब कैस्टर ऑयल पैक यूज करने का भी तरीका मैंने बताया हुआ है इस वीडियो के अंदर, जो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। Fertility massage and castor oil pack आपको पीरियड से फ्रेश होने के बाद सिर्फ सात दिन तक करना होता है। उसके बाद में आपको अपने हस्बैंड के साथ में कांटेक्ट में रहना है पीरियड के टेंथ डे से ट्वेंटी डे में ऑल्टरनेट डेज। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको फर्स्ट सितंबर को पीरियड आया है तो टेंथ सितंबर से ट्वेंटी सितंबर के बीच में एक दिन छोड़ के एक दिन आप कांटेक्ट में रहेंगे। और एक चीज़ ये भी बता दूं कि बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम फर्टिलिटी मसाज किस दिन पे करें। तो आपका अगर पीरियड चार दिन का है तो चार दिन के बाद पांचवें दिन पे आप साफ हो जाते हो। इसी दिन से आपको डेली फर्टिलिटी मसाज और कैस्टर ऑयल पैक करना होगा सात दिनों के लिए। सात दिन के बाद छोड़ देना है, फिर कंटिन्यू नहीं करना है। अब जिस पेशेंट को ऐसा कुछ प्रॉब्लम है कि उनको पीरियड आने के बाद वो कंटिन्यू चलते रहते हैं, बिना मेडिसिन के रुकते नहीं हैं, या उनका दस बारह दिन का पीरियड होता है, तो ऐसी फीमेल्स कैस्टर ऑयल पैक और फर्टिलिटी मसाज बिल्कुल यूज नहीं करेंगे, क्योंकि आपको हार्मोनल प्रॉब्लम है। पहले वो ठीक करिए, उसके बाद ही बेबी प्लानिंग करिए। नॉर्मली फीमेल का पीरियड जो है तीन से चार दिन में वो खत्म हो जाता है। ऐसी फीमेल्स ही इस ट्रिक्स का ट्राई करेंगी। इसके साथ में ब्लैक रेजिन वाटर को अपनी डाइट में इंक्लूड करिए। बीस काली किशमिश ले लीजिए, बीज वाली, उसको एक कप पानी में सोक करके रखिए और मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक आप ले सकते हैं फुल मंथ के लिए। ये भी आपकी फर्टिलिटी को इंप्रूव करती है और एग की क्वालिटी को बढ़ाती है। अब आप एक ट्यूब से प्रेग्नेंट होना चाहते हैं तो ट्यूब का फंक्शन भी अच्छा होना चाहिए और आपकी ओवरी का फंक्शन भी अच्छा होना चाहिए। तो इसके लिए ब्लैक रेजिन वाटर भी आपको हेल्प करेगा, क्योंकि हमें ओवरऑल ओवरी का फंक्शन भी इम्प्रूव करना है। उसके साथ में डेली थर्टी से फोर्टी फाइव मिनट का आप वॉक करेंगे। मॉर्निंग वॉक करनी है, नाइट का या शाम का वॉक नहीं करना है। मॉर्निंग वॉक आप कर सकते हैं। और अगर छह से सात बजे की मॉर्निंग की धूप ले सकते हैं तो इससे विटामिन डी मिलता है, ये भी आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा है कंसीव करने के लिए, तो वो भी जरूर ट्राई कीजिए। आइए मैं अब आपको बताती हूँ कि श्वेता को मैंने क्या ट्रीटमेंट दिया था। सबसे पहले तो मैंने इनको कस्टमाइज डाइट प्लान दिया था इनकी एज और इनकी कंडीशन के अकॉर्डिंग। साथ में मैंने इनको एक fertilitykit दिया था जिसमें दोनों हस्बैंड वाइफ को ट्रीटमेंट दिया था।
जनरली हम दोनों हस्बैंड वाइफ को ही ट्रीटमेंट देते हैं, जिससे ओवरऑल प्रेगनेंसी भी कंसीव हो, आगे जाके कोई बर्थ डिफेक्ट या मिसकैरेज का प्रॉब्लम ना आए। क्योंकि हमारा गोल सिर्फ प्रेग्नेंट होना नहीं है, हमारा गोल है एक हेल्दी बच्चे को जन्म देना। इसके लिए दोनों हस्बैंड वाइफ का ट्रीटमेंट लेना भी ज़रूरी है। वाइफ को हमने दिया था Ova Health, wheat grass powder, ovulation booster, जीव पुष्टि, black raisin water, fennel seed water, कुस्तल हिंदी, ताकि ओवर एग का प्रोडक्शन अच्छा हो सके। हस्बैंड को हमने दिया था बीज पुष्टि और शोभांजना। इसके साथ में इन्होंने सिर्फ वन मंथ के अंदर प्रेगनेंसी कंसीव की। अगर आप भी जल्दी कंसीव करना चाहते हैं, आपकी एज ज़्यादा है, कंसीव आप लाख बार करने का ट्राई कर चुके बट फिर भी कंसीव नहीं हो रहा है, तो आप ये ऊपर दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप करके मुझसे बात कर सकते हैं। मैं आपके रिपोर्ट्स को देखकर आपको कस्टमाइज ट्रीटमेंट दूंगी, जिससे आप भी जल्दी प्रेग्नेंट हो सकते हैं। आप ही की तरह सात लाख से ऊपर फीमेल्स ने HeenaHealth को ट्रस्ट करके नेचुरल कंसीव किया बिना किसी आई you I I V F के। तो अगर आप भी बिना किसी आई you I I V F के बजट फ्रेंडली कंसीव करना चाहते हैं तो आज ही ऊपर दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप करके अपना अपॉइंटमेंट बुक करें। और डिटेल्स जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हैं W W W dot Heena health dot in. मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।